हेलो दोस्तों, मैं दिनेश आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज अपने कुछ स्टॉक रिलेटेड बात करने वाले हैं और उनके जो लेवल हैं उनको भी समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं एप्टस वैल्यू हाउसिंग फाइनेंस जो है उसका चार्ट क्या कह रहा है। जैसा कि मैंने ऑलरेडी इसका डिटेल वीडियो बनाया हुआ है और उसके अकॉर्डिंग जो लेवल था, मेरा टारगेट था वो 380 का था, जो कि अचीव हो चुका है। अब जो नेक्स्ट जो लेवल है ये देखिए, ये जो है 50 ईएमए से सपोर्ट लेकर अपसाइड दिखा रहा है। इसके अंदर यदि आप देखेंगे वीकली चार्ट में अपने देखिए यहाँ से आपको डेली चार्ट के अकॉर्डिंग कोई भी आपको आइडिया नहीं होगा, लेकिन यदि आप वीकली चार्ट में इसको देखेंगे तो देखिए चार्ट जो है एक कंप्लीट राउंड जो है वो कर चुका है पूरा। और उसके बाद अब यहाँ से मैं आपको फिबोनाची लेवल द्वारा आपको दिखाता हूँ। देखिए ये वाला जो लेवल है, क्योंकि ये देखिए इस रेड कैंडल के बाद कंटिन्यू ग्रीन कैंडल बनी और इतना हाई इसने लगाया। अब आप इसको डेली चार्ट में देखो आराम से तो आपको पता लगेगा यहाँ पर ये क्या है, 50 ईएमए का सपोर्ट लेकर अपसाइड दिखा रहा है। और ये वाला जो लेवल है ये कौन सा लेवल है, ये वाला है 0.6 का लेवल। तो यहाँ से ये अपसाइड दिखा रहा है और ये वाला जो लेवल है 0.38 का, इस लेवल के ऊपर ये नहीं जा रहा है। तो वीकली क्लोजिंग के अकॉर्डिंग कल के दिन, क्योंकि कल है फ्राइडे और फ्राइडे को ये यदि इसके ऊपर निकलता है तो आपको ये 392 का लेवल जो है ये भी ब्रेक करते हुए देखने को मिल सकता है, ऐसा मेरे अकॉर्डिंग है। तो चलिए बात कर लेते हैं अगले स्टॉक की, जिसका नाम है Vaibhav Global. अब Vaibhav Global को आप देखेंगे तो देखिए इस लेवल के ऊपर जो कि है 484 का लेवल, इसके ऊपर ये यदि कल के दिन क्लोजिंग देता है तो ये, चलिए सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर ये सभी लेवल जो है वो क्लियर कर देता हूँ और फ्रेश लेवल जो है वो अपने इसके अंदर बनाने की कोशिश करते हैं। तो वीकली चार्ट के अंदर चलते हैं। वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग ये देखिए आपको आइडिया हो गया होगा कि यहाँ से जो अपसाइड आई है ये वाला, क्योंकि देखिए यहाँ से ये ग्रीन है तो बॉटम कौन सा होगा, ये वाला होगा। यहाँ से इसने अपसाइड लगाई और यहाँ तक ये ऊपर गया। अब कल के दिन फ्राइडे के दिन यदि इसके ऊपर निकलता है तो ये फिर से स्ट्रांग हो जाएगा, जो कि है 484 का लेवल। इसके बाद इस लेवल को ये ब्रेक करते हुए देखने को मिलने वाला है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक जो है उसका नाम है Priti International, क्योंकि ये देखिए ये स्टॉक जो है वो अपने ऑल टाइम हाई से काफ़ी डिस्काउंट में मिल रहा है, लेकिन एक जो है इसके अंदर ड्रॉबैक है, ये कभी कभी क्या है अपर सर्किट और लोअर सर्किट में ही चलता है। इसको आप देखेंगे डेली चार्ट के अकॉर्डिंग तो देखिए इसने करीब 300 का हाई लगाने के बाद ये अभी आपको 190 के लेवल पर मिल रहा है। और ये कौन सा लेवल है, इसको यदि मैं आपको बड़े टाइम फ्रेम में दिखाऊं तो बड़े टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा 0.6 का लेवल, जो कि 193 का है। तो कल के दिन लेवल, ये जो लेवल है ये देखने वाला लेवल होगा कि इसकी क्लोजिंग इसके ऊपर होती है या नीचे होती है, क्योंकि हमें इसके अंदर बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, कहाँ से ये चार्ट जो है वो रिवर्सल होता है। अभी आप देखिए ये जो रेड लाइन है 50 ईएमए की है वीकली चार्ट के अंदर, और 50 ईएमए के पास जब भी आता है बाइंग आती है। यहाँ आया फिर से बाइंग आई, यहाँ आया फिर से बाइंग आई, यहाँ काफी टाइम तक रुका था, लेकिन फिर से जैसे ही इसके ऊपर निकला काफी अच्छा टारगेट आपको देखने को मिला। और इसके फाइनेंस ये फंडामेंटल यदि आप देखेंगे, रिजल्ट वगैरह देखेंगे तो काफी अच्छे रिजल्ट हैं। तो उम्मीद करता हूं आप इन तीनों स्टॉक के बारे में स्टडी करेंगे, अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करेंगे और इनके प्राइस की मूवमेंट को कैप्चर करेंगे। तो मिलते हैं इसी तरह के और एजुकेशनल वीडियो के साथ। वीडियो यदि अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।